लोकसभा चुनावों को लेकर ABP NEWS और सी वोटर का एग्जिट पोल, और इस एग्जिट पोल के नतीजे बताते हैं कि इस बार केंद्र में एनडीए की सरकार पचपन फीसदी वोट शेयर लेकर आने जा रही है। जनता क्या सोचती है, क्योंकि नतीजे चार जून को आएंगे। मेरे साथ जयपुर की मुअज्जिज जनता है जिसमें हर वर्ग से आने वाले लोग शामिल हैं। ये जगह है जयपुर का भगत सिंह पार्क और यहाँ पर लोग मॉर्निंग वॉकर यानी कि सुबह की सैर करने के लिए पहुंचे हैं। इन लोगों का क्या सोचना है? राजस्थान की पच्चीस सीटों की अगर मैं बात करूं तो एग्जिट पोल के मुताबिक राजस्थान में इक्कीस से बाईस सीटें बीजेपी को और तीन से चार सीट कांग्रेस के खाते में जा सकती हैं। लेकिन क्या जनता इस एग्जिट पोल से इत्तेफाक रखती है, ये हम जानेंगे इस वक्त जो हमारे साथ तमाम लोग हैं। आपका नाम बताएं, एग्जिट पोल को लेकर के क्या लगता है?
एग्जिट पोल को देख के तो लगता है कि मोदी जी तीन सौ पिचहत्तर एनडीए तो कंफर्म है और फिर भी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हुआ तो चार सौ पार का जो नारा है मोदी का जी का हंड्रेड परसेंट पूरा होगा।
आपका नाम बता दें।
मनीष नागोता है। और
जी मनीष, चार सौ पार की बात कर रहे हैं, आपसे जानना चाहूंगा अपना नाम।
कैलाश गोयल। राजस्थान में सर पक्का बाईस तेईस सीटें पक्का आएगी सर।
और देश की मैं बात करूं
देश की अगर करते हैं तो 400 के आसपास आ जानी चाहिए इन लोगों।
चार सौ के आसपास, यानी लोग सोचते हैं चार सौ पार। आपका नाम जानना चाहूंगा।
महावीर गुप्ता है मेरा नाम और मैं मानता हूं कि राजस्थान में 25 में से 25 सीटें पोलराइजेशन के कारण बीजेपी को मिलने वाली रही।
और अगर देश की मैं बात करूं तो जनता कह रही है चार सौ,
सरकार बनना तय है बीजेपी की, 400 मुश्किल है।
लेकिन चार सौ। जी आपका नाम बताएं।
कौशल अग्रवाल। अ, मेरे को ये मानना है कि मोदी में हो रहे हैं सब और ये कम से कम चार तीन सौ पार तो होंगी होंगी।
तीन सौ पार। और राजस्थान की बात करें
राजस्थान की बात करें तो पच्चीस में से बीस तो होंगे।
बीस होंगी, यानी पांच सीटें कम मानते हैं आप।
हाँ जी, हाँ जी।
जी आपका शुभ नाम?
मेरा मेरा नाम अशोक पवार है और मोदी जी की जो 400 पार की उन्होंने जो मुहिम चलाई है, भगवान की कृपा से वो पूरी होगी।
और राजस्थान?
राजस्थान में 22 तो पक्की है ही है,
बाकी तीन दे रहे हैं कांग्रेस को,
मुश्किल है वो भी,
फिर कहाँ जाएंगी वो?
वो आएगी तो भी ठीक है, लेकिन मेरे को नहीं लगता।
नहीं आएगी तो भी ठीक है।
हाँ।
जी आपका नाम बताएं।
हरीश अरोड़ा।
जी हरीश जी बताएं, क्या लगता है इस बार देश में?
अब की बात मोदी जी का जो नारा है चार सौ पार, ये पक्का रहेगा और जरूर आएंगी चार सौ पार।
और राजस्थान में क्या लगता है?
राजस्थान में बीस या बाईस सीट्स बस।
बीस या बाईस। जी आप बताएं सर।
मेरा नाम मोंटी सिंह है। मेरा मानना है कि राजस्थान में मैं मानता हूँ जो पच्चीस की पच्चीस सीटें आएंगी और चार सौ पार नारा रहेगा, मोदी जी ही आएंगे,
मोदी जी ही आएंगे, यानी इत्तेफाक रखते हैं आप एग्जिट पोल? जी आपका
पक्का पक्का।
रामगोपाल गुलाटी। मोदी जी आएंगे, 400 सीटों से ज्यादा ही आएंगी और राजस्थान में 25 की 25 सीटें आएंगी।
पच्चीस की पच्चीस। जी आप बताएं।
बलजीत सिंह बरार। सरकार तो मोदी जी की बनेगी, वही 20-22 के करीब राजस्थान में बीजेपी की, बाकी सरकार मोदी जी की कंफर्म है।
चार सौ पार, तीन सौ पार
400 पार तो नहीं, 375, 60, 80 के करीब आ जाएगी।
आ जाएगी, यानी क्लीन मेजोरिटी के साथ।
हाँ, क्लीन क्लीन बिल्कुल।
जी आप बताएं।
रामदयाल बढ़ाया, मोदी जी चार सौ से ऊपर जाएंगे और राजस्थान में पच्चीस की पच्चीस सीटें बीजेपी की आएगी।
बहुत बढ़िया, बहुत शुक्रिया बढ़ाया साहब। जी
मोहित भार्गव।
मोदी जी का 400 पार का नारा जो था वो शत प्रतिशत जाएगा और राजस्थान में 25 के 25 सीट आएगी, एक भी सीट गंवाने का कोई चांस ही नहीं है भाजपा का।
पूरी 25?
पूरे 25।
जी, तो ये जयपुर की जनता ये मानती है कि मोदी जी का जो नारा है इस बार 400 पार, वो सार्थक होगा। और जहां तक राजस्थान की बात है, लोग ज्यादातर ये मानते हैं कि राजस्थान में कुछ सीटों का नुकसान बीजेपी को हो सकता है, लेकिन कुछ लोग ऐसा भी मानते हैं कि 25 की 25 यानी हैट्रिक की तैयारी है राजस्थान के लिहाज से बीजेपी की। कैमरामैन गोविंद साहू के साथ मनीष शर्मा, ABP NEWS जयपुर।